Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं डोपिंग को छुपाने के लिए किस विधियों का प्रयोग किया जाता है इसके बारे में बता रही हूँ। दोस्तों, इसके पहले मैं बताना चाहूँगी कि डोपिंग क्या है, कितने प्रकार का होता है, ब्लड डोपिंग क्या है, जीन डोपिंग क्या है और कितने प्रकार के प्रतिबंधित पदार्थ होते हैं और किन किन खेलों में कौन कौन से पदार्थ बैंड किए गए हैं, इन सब के बारे में पार्ट वन एंड पार्ट टू में डोपिंग के मैं बता चुकी हूँ। दोस्तों, उन दोनों वीडियो को आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कि किस विधि से डोपिंग को छुपाया जा सकता है। तो इसके अंतर्गत अंतर्गत रासायनिक एवं शारीरिक छल साधन आते हैं। तो दोस्तों, इसके अंतर्गत छल साधन यानी कि डोपिंग को छुपाना, छल करना। इसके अंतर्गत क्या होता है कि वे पदार्थ या विधियां आते हैं जिसकी मदद से मूत्र के नमूने को ही बदल दिया जाता है, जिससे उसमें डोपिंग की निर्धारित मात्रा नहीं रहने दिया जाता है। जिससे जब यूरिन टेस्ट किया जाता है, जैसा कि मैंने बताया ही है कि डोपिंग टेस्ट किसके द्वारा किया जाता है, यूरिन द्वारा किया जाता है। तो डोपिंग के लिए जब यूरिन टेस्ट किया जाता है तो खिलाड़ी जब डोपिंग का इस्तेमाल किया रहता है प्रतिबंधित पदार्थों का, फिर भी इन साधनों के उपयोग करने से यूरिन टेस्ट में उसका डोपिंग पॉजिटिव नहीं दिखाता है। तो ये कौन कौन सी विधियां हैं दोस्तों शारीरिक एवं रासायनिक एवं शारीरिक छल साधन के अंतर्गत? पहला आता है आपके मूत्र के नमूनों को ही बदल देना यानी विकृत कर करना। पहला है मूत्र के नमूने को ही विकृत कर देना और दूसरा है अंतःशिरा सम्मिश्रण। अंतःशिरा सम्मिश्रण यानी इंटरवेनस इन्फ्यूजन। तो पहले बात करेंगे मूत्र के नमूने को ही कैसे विकृत कर दिया जाता है जिसके माध्यम से यूरिन टेस्ट में डोपिंग पॉजिटिव नहीं दिखाता है। तो इसके अंतर्गत तीन विधियां हैं मूत्र के नमूने को विकृत करने की। पहला है Catheterization. Catheterization के अंतर्गत क्या होता है दोस्तों कि एक खास नली के द्वारा पेशाब की थैली से मूत्र को निकाल दिया जाता है, जिससे मूत्र द्वारा यानी कि यूरिन के द्वारा ही तो डोपिंग टेस्ट होता है। जब उसको लेने के बाद अब एक खास नली के द्वारा मूत्र को निकाल दिया जाता है तो अब डोपिंग पॉजिटिव कहाँ से बताएगा, नहीं बताएगा। तो इस प्रकार Catheterization में क्या होता है, एक खास नली के द्वारा पेशाब की थैली से मूत्र को निकाल दिया जाता है। दूसरा होता है यूरिन सब्स्टिट्यूशन आर स्वैपिंग या एडल्ट्रेशन या पोट्रिशन, पोट्रीसस इसको बोला जाता है इतने नामों से। इसमें क्या बोला जाता है, यूरिन सब्स्टिट्यूशन या स्वैपिंग। सब्स्टिट्यूशन मतलब बदल देना, यानी कि मूत्र के नमूने को ही इसमें बदल दिया जाता है।
और तीसरा है इसके अंतर्गत कि एपी टेस्टोस्टेरॉन। एपी टेस्टोस्टेरॉन क्या होता है कि यह टेस्टोस्टेरॉन की बढ़ी हुई मात्रा को छुपा देता है। जो टेस्टोस्टेरॉन पुरुष लेते हैं, खिलाड़ी लेते हैं अपनी क्षमता को बढ़ाने के लिए, तो एपी टेस्टोस्टेरॉन लेने से टेस्टोस्टेरॉन की बढ़ी हुई मात्रा को छुपाया जाता है। एंड दूसरा है दोस्तों अंतःशिरा सम्मिश्रण, इंटरवेनस इन्फ्यूजन। इसमें क्या होता है कि शिराओं में किसी रासायनिक पदार्थ का रक्त के साथ मिश्रण करना, जिससे कि डोपिंग में लिए गए रसायनों को छुपाया जा सके। इससे संबंधित रसायन को सीधे शिराओं में इंजेक्शन द्वारा लिया जाता है। एंड दोस्तों इसके अलावा कुछ और पदार्थ हैं जिसको लेने से डोपिंग के प्रभाव को छुपाया जा सकता है, जैसे कि पीईएक्स प्लाज्मा एक्सपेंडर्स। इसका प्रयोग ईपीओ के प्रभाव को छुपाने के लिए किया जाता है। ईपीओ यानी कि इरिथ्रोपोइटिन। इरिथ्रोपोइटिन लेने से आरबीसी की मात्रा बढ़ जाती है, जिससे हमारे शरीर में सहनशीलता और स्टेमिना बढ़ जाती है और ऑक्सीजन लेने की क्षमता बढ़ जाती है, जिससे सहनशीलता वाले खेलों में ये ज़्यादा प्रयोग होता है। तो इरिथ्रोपोइटिन को छुपाने के लिए प्लाज्मा एक्सपेंडर्स यानी ई पी पीईएक्स का प्रयोग किया जाता है। एंड दोस्तों ड्यूरेटिक्स का भी प्रयोग डोपिंग को छुपाने के लिए होता है। जैसा कि ड्यूरेटिक्स मैंने पिछली वीडियो में बताया है कि ये भार को कम करने के लिए एंड मासिक धर्म टाइम को परिवर्तन करने के लिए यूज होता है और इसको छल साधन के लिए डोपिंग को छुपाने के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों ये था डोपिंग को छुपाने के लिए कुछ विधियां। I hope कि आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों मुझे कमेंट में जरूर बताइए एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके, जिससे आपके लिए मैं हमेशा इसी तरह वीडियो बनाती रहूं। एंड दोस्तों नेक्स्ट वीडियो आपका होगा डोपिंग के अंतर्गत जो महत्वपूर्ण टॉपिक्स हैं, जैसे कि वाडा की स्थापना कब किया गया, नाडा कब बनाया गया, कब पहली बार टेस्ट शुरू हुआ एंड कब पहली बार केस आया, पहली बार डोपिंग के विरुद्ध शपथ कब लिया गया, ये ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो नेक्स्ट वीडियो में लाऊंगी। एंड दोस्तों अभी तक किन किन खिलाड़ियों को डोपिंग टेस्ट में पॉजिटिव पाया गया उसके बारे में नेक्स्ट वीडियो होगा। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।